नमस्कार दोस्तों, मैं अभय आपका स्वागत करता हूँ Kheti K video में। तो किसान भाइयों, आज हम आपको अनाज, जैसे हमारी खेती में जो भी हम अनाज लेते हैं तो उनको सफाई करना एक बड़ी चुनौती होता है। तो उसके लिए हमें एक पावरफुल फ़ैन कैसे बनाएं जिससे कि हमको कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा अनाज की सफाई हो सके। तो आप देख रहे हैं सामने हमने एक एच पी का ये मोनोब्लॉक मोटर है जो कि हम सिंचाई में प्रयोग करते हैं। आप देख रहे हैं इसमें पाइप भी लगे हुए हैं। आप इस पाइप को भी निकाल सकते हैं, वैसे हमको आगे सिंचाई में इसका प्रयोग करना है इसलिए हमने इसको लगा रखी है। तो आपको एक देखिए, जैसे किसान भाई यहाँ पे हमने टीन का चद्दर लिया हुआ है जो कि ज़्यादा मोटाई पे नहीं, पतला चद्दर है। तो उसको हमने इस तरह से इधर मोड़ दिया है, आप देखेंगे शेप बना के फैन के साइज में। और साथ में एक आपके जो ये मोटर का सॉफ्ट रहता है उसके हिसाब से आपको एक इसमें मुंदड़ा लगाना होगा। अगर आप वेल्डिंग दुकान में ले जाएंगे तो वो आसानी से ये सब चीज़ बना देंगे। तो इस मुंदड़े को आपको इस सॉफ्ट के साइज़ के बना के और एक चद्दर में, एक मात्र चद्दर में आपको ये सौ डेढ़ सौ रुपये में ये काम हो जाएगा आपका। तो किसान भाइयों, इसको हमने जैसे ये चद्दर को आप पंखे बना के, वैसे आप प्लास्टिक के भी कई सारे रेडीमेड फ़ैन आते हैं, उनका भी आप प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन ये हमारा जुगाड़ वाला सिस्टम है, इसमें भी हवा ज़बरदस्त आती है। और साथ में हमने इसको ऊंचाई के लिए एक पुराने साइकिल का बाइस्किल का प्रयोग किया हुआ है, जिसमें हमने ये देखिए बाइस्किल के ऊपर इस मोटर को रख के रस्सी के सहारे से, ये पुराने ट्यूब के सहारे से मजबूती से बांध दिए हुए हैं। अब आगे हम इसको देखिए यहाँ पे कनेक्शन के लिए बोर्ड रखे हैं, तो इसमें हम अब आगे आपको लाइव दिखाएंगे कि इसका पावर कितना है और इसमें कितना धान अनाज की आप ज़्यादा से ज़्यादा सफाई कर सकते हैं। वो चाहे आपके धान, गेहूं, ऐसे कोई भी अनाज हो जिसमें अगर आपका जैसे कोई कचरा वगैरह है या फिर बारीक दाना होती है जिससे हमको मंडियों में उनका सही रेट नहीं मिलता है, तो उन सब चीज़ के लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। देखिए किसान भाइयों, ये हमारे सामने ये धान के ढेर है जिसमें कि कितने सारे कचरे हैं, आपको बदरा हो गए जैसे जो पराली के टुकड़े वगैरह, ये कितना मतलब आपको नज़दीक से मैं दिखाऊं तो ये कितना गंदा धान है। लेकिन इस मोटर के सहारे से हम इसको चुटकियों में एकदम साफ़ कर देंगे, सफाई कर देंगे। तो आगे हम आपको लाइव दिखाएंगे। वैसे ये ट्रैक्टर से गहाया हुआ धान है, उसके अलावा अगर आप हार्वेस्टर या थ्रेसर से भी करवाते तो उसमें भी उतने साफ साफ हमको अनाज नहीं मिलते। एक बार हमको उनको फैन से साफ़ करना ही पड़ता है, तो उसके लिए भी ये फैन बहुत ही ज़बरदस्त है। आगे मैं आपको लाइव दिखाऊंगा कि इसमें आपको कितना साफ़ अनाज मिल जाएगा। तो चलिए अब आपको हम लाइव दिखाते हैं इस मोटर को चला के और साथ में धान को साफ़ करके।
देखिए किसान भाइयों, हमने फैन को ऑन कर दिया है, अब इसमें हम अनाज गिरा रहे हैं। देखिए किसान भाइयों, मैंने इसके पहले आपको उस अनाज को दिखाया था जिसमें कितने सारे कचड़े वगैरह थे, पराली के टुकड़े। अब इस फैन से हमने सफाई की, उसके बाद आप अनाज की क्वालिटी देखिए, इसमें आपको एक भी कचड़े न मिलेंगे, पूरा साबुत एकदम क्लीन अनाज। ये धान है जो एकदम आपको देखिए क्लीन हो चुका है। तो anaj safai करने का ये जुगाड़ आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अवश्य बताएं। और आप इसे किसी भी तरह के कोई भी अनाज अगर उसमें कचरा है किसी भी तरह का या फिर बारीक दाना है, अगर उनको भी आप अलग करना चाहते हैं, हल्के दाने, तो आप इस फैन का प्रयोग करके उससे एक अच्छा साफ क्लीन अनाज प्राप्त कर सकते हैं, जिससे आपको मंडियों में इनका रेट भी अच्छा मिलेगा और साथ में आप अपने उपयोग में भी इसको प्रयोग कर सकते हैं। धन्यवाद।